इस वीडियो में मैं आपको बताने वाल हूँ अगर आपको अपने OnePlus की iPhone में मिल रहा है दोस्तों वाइफाई कंट्रॉल का तो यह वाइफाई कंट्रॉल जो है शेटिंग क्या होता है और आप दोस्तों इसको जाए कैसे किसी भी एप के लिए एलाव करके यूज कर शकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, चलिए ज्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बटसे पहले चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, पास वाले नोटिफिकेशन वेल को दवा कर, और जरूर क्लिक करिएगा, चलिए शु आपको यहां वाइफाइ कंट्रोल का उप्स मिलता है, इस पर क्लिक करिएगा, अब दोस्तो देखिए वाइफाइ कंट्रोल दोस्तो एक जो है परमिशन होता है, तो दोस्तो आप जिस भी एप को यह परमिशन दे देंगे, मतलो जिस भी एप में आप यह परमिशन इस तरी और याउफ कर सकता है जाया इससे दोस्तो देखिए माली ज़ये दोस्तों आपके फेस्वुक अप में दोस्तों जो है वाइफाई आउन करने का जरुरत है किसी भी चीज के लिए तो वहां पर जो है वाइफाई अपने याप आउन हो जाएगा और इसी तरीके से अगर वाइ उसे वाइफाई कंट्रोल करने का पर्मिशन दोस्तों दे रखा है तो आप जी साहब को ये पर्मिशन दे देंगे वो दोस्तों जैसे ही अगर आपके फोन में वाइफाई कनेक्ट होगा या वाइफाई से आपने कोई डेटा कनेक्ट कर रखा होगा तो दोस्तों जैसे हैं वाइफाई आपका कनेक्ट होगा तो वो अप चलना शुरू हो जाएगा इसके अलावा अपने यूज के लिए आपके दोस्तों वाइफाई को आन या उफ कर सकता है जिस आपको ये परमिशन दे देंगे और जिस आपको ये परमिशन नहीं देंगे मतलब जिसमें आप ये बंद कर देंगे तो वो जो है दोस्तों अपने यूज के लिए आपके वाइफाई को आन या उफ दोस्तों नहीं कर सकता या फिर Wi-Fi Connect रहने पर दोस्तों जो है अपने आप आपके फोन में चलना शुरू नहीं होगा तो इस तरीके से आप चाहें तो दोस्तों किसी एप को ये परमिशन दे सकते हैं और अगर आप चाहें तो दोस्तों नहीं भी दे सकते हैं ये आपके मर्जी है इस तरीके साथ दोस्ता वाइफाइ कंट्रॉल परमिशन को यूज कर सकते हैं अपने वर्ट प्लस के मॉबाइल में वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा